Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो गुरुवार का दिन है और सुबह के इस समय जो है पाँच पाँच यही टाइम हो रहा होगा। तो अभी समय मैं दिखाऊंगी आपको। तो नहा धो के आ गई हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा जो डेली का होता है मेकअप रूटीन वो कर ले रही हूँ। और उठ मैं आज गई थी साढ़े चार बजे ही या थोड़ा सा और पाँच दस मिनट पहले ही। तो उठने के बाद वही झाड़ू लगाना और ब्रश वगैरह करना, उसके बाद तुरंत नहाने चली गई। तो आज ना मेरा प्रदोष का व्रत है। बीच में ये व्रत मैंने छोड़ दिया था, पहले रहती थी, बीच में मैंने छोड़ा हुआ था। तो अभी जो है ना सावन से स्टार्ट करना था, तो आज सावन का पहला प्रदोष है, तो आज से मैं ये व्रत शुरू कर रही हूँ। तो इसी वजह से ना थोड़ा जल्दी उठ गई कि जल्दी उठ जाऊंगी ना तो समय से सारे काम हो जाएंगे। तो बस यहाँ पे जो है पहले थोड़ा तैयार हो जा रही हूँ और आज ना थोड़ा सा मतलब एक्स्ट्रा जो है मेकअप कर ले रही हूँ, वही थोड़ा सा लिपस्टिक और थोड़ा काजल। जैसे डेली तो मेरा बहुत ही सिंपल रूटीन होता है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ, लेकिन कभी कभार बीच बीच में इस तरह से तैयार हो जाती हूँ, अच्छा लगता है। थोड़ा टाइम खुद को भी देना चाहिए और इस तरह से खुद कोई पूजा व्रत होना तो होता है कि थोड़ा अच्छे से तैयार हो जाना चाहिए। वैसे आज तो मेरा मन था साड़ी पहनने का, लेकिन मौसम मैंने बाहर देखा ना, एकदम मतलब उजाला हो गया है, जैसे आज धूप निकलने वाली है। तो फिर हिम्मत नहीं हुई कि अगर पहनूंगी भी ना तो मुझे आधे घंटे में फिर निकालना पड़ जाएगा। और सुबह के टाइम थोड़ा सा समय कम रहता है, मुझे उतने टाइम में सारे काम निपटाने हैं ना, तो फिर ये सब मतलब करने में समय निकल जाएगा, तो फिर मैंने नहीं पहना। तो देखिए टाइम जो है सवा पाँच हो गया है। तो आज मुझे दस मिनट बारह मिनट लग गए तैयार होने में। तो आज मैंने थोड़ा सा टाइम अपने लिए सुबह सुबह जो है निकाल लिया और अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा। मतलब तैयार भी हम होते हैं ना तो काफ़ी अच्छा लगता है, एक अलग फीलिंग आती है। तो देखिए बाहर का मौसम, आज सूर्य भगवान बस निकलने ही वाले हैं, सवा पाँच बजे ही मतलब इतना उजाला हो गया है। नहीं तो अभी दो दिन से मतलब पाँच साढ़े पाँच तक थोड़ा अंधेरा रहता था क्योंकि बादल वाला मौसम था, और आज जो है बादल बिल्कुल नहीं है। कुछ ही देर में ना धूप, बहुत तेज़ धूप निकल गई थी। तो बस यहाँ पे जो है आ, सबसे पहले मंदिर की साफ़ सफाई कर ले रही हूँ। बर्तन वगैरह मैंने कल ही रात को धुल लिए थे, तो आज थोड़ा सा पूजा में भी समय लगेगा, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, तो इस वजह से रात को ही मैंने ये सारे काम जैसे बर्तन वगैरह के निपटा लिए थे कि सुबह मुझे सिर्फ जो है मंदिर की सफाई करके पूजा ही करना रहेगा। तो व्रत वगैरह रहो ना तो थोड़ा सा जल्दी करना होता है और थोड़ा सा जल्दी उठ जाओ ना तो आ, सारे काम जो है समय से हो जाते हैं। नहीं तो फिर मैं, मेरा नहाना धोना रह जाता ना, तो मैं खाना पीना बनाने के बाद नहाती तो तब तक मैं चाय पानी कुछ नहीं करती, तो बहुत लेट हो जाता। तो बस यहाँ पे आ गई हूँ ऊपर। यहाँ पे जो है सूर्यदेव को जल दिया और तुलसी जी को, बेल का भी पौधा लगाया उधर रखा हुआ है तो उसमें भी थोड़ा सा जल डाला वैसे सोमवार के दिन। और इधर तो बहुत ज़्यादा जब गर्मी थी तो डेली ही इसमें भी डाल देती थी। और दोनों पौधे मैंने इधर ला के अभी रख दिए हैं, उधर रखा हुआ था पूरी गर्मी जो है उधर रखा हुआ था क्योंकि धूप ज़्यादा लग रही थी। अभी इधर ला के रख दिया है ना कि अब जो है मतलब धूप छाँव बादल बारिश सारा हो रहा है तो अब उतना दिक्कत जो है नहीं होगा और पानी मैं डालते रहूँगी तो दिक्कत नहीं रहेगा। तो बस यहाँ की भी पूजा जो है ख़त्म कर ली मैंने। और अब इसके बाद जो है चल रही हूँ नीचे। तो नीचे भी मुझे आज टाइम थोड़ा ज़्यादा लग गया जो है पूजा करने में। तो अभी मैंने पूरी पूजा कर ली है, बस लास्ट में यहाँ पे जो है आरती दिखा रही हूँ। तो आरती भी मतलब पूरा जो है ना नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि तब तक ना ये मतलब उठ गए थे। तो बस वही होता है, मतलब कुछ बोले नहीं या फिर इनको भी रहता है कि चलो ठीक है आज व्रत हो तो मतलब कर लो अपना अच्छे से पूजा वगैरह। लेकिन फिर मेरे दिमाग में हो जाता है कि नहीं चाय चाहिए वही, और बहुत पहले भी बना के रख देती तो नहीं सही था। मुझे लगा कि नहीं मैं तो कर ही लूँगी, वही बस पाँच सात मिनट ही थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, टाइम से सारा निपटा लिया था मैंने। तो बस यहाँ पे जो है आरती भी कर ली भगवान की और पूरे घर में जो है आरती दिखा भी दे रही हूँ। तो सुबह सुबह ना ऐसे जो है बहुत अच्छा लगता है, बहुत मतलब एक पॉजिटिविटी आ जाती है, सच में बहुत ही बढ़िया लगता है। सुबह नहा धो के पूजा पाठ अगर कर लिया ना तो सुबह ही घर में फ्रेशनेस आ जाती है और एक लगता है ना कि आज का दिन बहुत ही अच्छा निकलेगा, अच्छा बीतेगा जो है सुबह ही जैसे ये होने लगता है, मतलब फीलिंग आने लगती है क्योंकि सुबह का टाइम हमारा जो है अच्छा जाता है। तो इस वजह से ऐसा मतलब लगता है कि आज का दिन बहुत ही अच्छा गया। और जब मन में पॉजिटिविटी आ गई ना तो दिन पूरा ऐसे ही पॉजिटिव ही जाता है। तो बस आप सब भी दर्शन कर लीजिए महादेव के। मुझे तो मतलब सच में मतलब मैं बता नहीं सकती कि कितना मुझे अच्छा लगता है। और जिस दिन मैं सुबह वैसे नहा तो मैं डेली ही लेती हूँ, लेकिन जब मेरा पूजा वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से बढ़िया से हो जाता है ना तो उस दिन मतलब बहुत ही खुश रहती हूँ, बहुत ही रिलैक्स रहती हूँ। तो बस पूजा वगैरह उधर करने के बाद आ गई तुरंत किचन में और यहाँ पे रख दी है चाय। तो आज चाय जो है वही साफ ही थोड़ा बनाना है, तो अभी दाल वगैरह इसके बाद ही रखूँगी। तो अभी टाइम है मेरे पास, ऐसा नहीं है कि लेट हो रहा है। अभी छः पाँच या ऐसे छः दस ऐसे ही टाइम हो रहा था। तो बस चीनी का डब्बा ये सब धुला था मैंने, तो चीनी यहाँ पे साफ़ इसमें डाल लिया है। तो आज इसको इधर ही रखूँगी पूरे दिन, मतलब जब तक अभी मैं दोबारा चाय पी लूँगी उसके बाद ही उस पर रखूँगी। तो थोड़ा सा मतलब इसमें ना व्रत के दिन जो है किचन में भी थोड़ा सा मैसी भी हो जाता है और थोड़ा सा काम जो है बढ़ भी जाता है, क्योंकि अलग से बनाना होता है। और मैं जो है ना बिल्कुल भी जैसे खाना वगैरह बना रही हूँ ना तो उस चूल्हे पे मैं अपने लिए कुछ नहीं बनाऊँगी जब तक कि उस, उसको पूरा अच्छे से साफ़ नहीं कर लूँगी। तो इस वजह से ही ना सुबह रात को ही मैंने अच्छे से पूरा गैस साफ़ कर दिया था, पूरा प्लेटफॉर्म वगैरह। जैसे डेली तो करती हूँ, लेकिन थोड़ा सा व्रत वाले दिन और अच्छे से सफाई करती हूँ कि बिल्कुल भी आ, कुछ भी जूठा वगैरह ना रहे। तो बस चाय पिया हमने और उसके बाद चाय पीने के बाद तुरंत लग गई खाना पीना में। तो दाल बनाई, भिंडी जो है धो के रखी हुई थी कट करके भी मतलब कल रात को ही, और बहुत थोड़ा सा ही सब्जी बनाना था इनके लिए और तन्मय के लिए, तो बहुत ही थोड़ा सा ही था तो वो भी तुरंत हो गया। तो दाल और ये भिंडी का भुजिया बना के रख दिया। और अभी यहाँ पे ना आलू के पराठे बना रही हूँ, तो ये बना रही हूँ इनके टिफ़िन ले जाने के लिए और तन्मय को नाश्ते के लिए। तन्मय है घर पे ही, तो उसका नाश्ता भी हो जाएगा और इनका टिफ़िन हो जाएगा। टिफ़िन में ना ये इन्होंने बोला कि जैसे भिंडी का भुजिया या ये कुंदरू वगैरह मैं दे रही हूँ ना, तो वो थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है, खाने में अच्छा नहीं लगता और ठंडा हो जाता है, मतलब ना दाल वगैरह तो ले नहीं जाते हैं, सिर्फ सब्जी रोटी ही ले जाते हैं, तो ज़्यादा सूखा सूखा लगता है तो फिर खाया नहीं जाता। तो इस वजह से मैंने कहा ठीक है ये आलू के पराठे बना देती हूँ। और ये आलू के पराठे ना बहुत ही मन से खाते हैं और <laughs> बोल रहे थे कि मुझे डेली यही दिया करो, यही सही है मेरे लिए। तो बस वही उन लोगों को नाश्ता टिफ़िन वगैरह देने के बाद जो है फिर से गैस वगैरह क्लीन किया, पूरा किचन जो है साफ़ कर लिया है। और अभी फिर से जो है यहाँ पे अब मखाने भून ले रही हूँ। तो आज मतलब पहला दिन स्टार्ट किया है ना, तो थोड़ा सा और भी ज़्यादा हो गया है काम, क्योंकि ये सब ना मखाने वगैरह मैं भून के रख लेती हूँ, जैसे जीरा अलग से, काली मिर्च पाउडर, ये सारा कुछ ना एक एक डब्बे में अलग से करके रख लेती हूँ, तो मुझे हर बार जो है इतना ज़्यादा नहीं करना पड़ता है। लेकिन बरसात का मौसम है अभी, तो ये मखाने वगैरह मूंगफली वगैरह बहुत ज़्यादा दिन रखने लायक भी, भून के भी ज़्यादा दिन नहीं रखा जा सकता है, वो फिर ना वो हो जाते हैं, सौगी हो ही जाते हैं, तो इनको तो करना ही पड़ेगा हर बारी। तो मखाने डालने के बाद मैंने मूंगफली डाल दी है। और अभी यहाँ पे जो है सब्जी वगैरह कल का आया हुआ था, ये मिर्च और प्याज, तो इन सबको भी लगा दे रही हूँ। डब्बा मैंने मिर्च वाला धुला हुआ था तो ये सूख गया है, तो इसमें मैंने सारे मिर्च तोड़ के रख दिए हैं। मैं धोती नहीं हूँ, धोने से ना मुझे लगता है बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, तो मैं ऐसे ही पहले रात को खोल के रख देती हूँ, अच्छे से पूरा पानी वगैरह सूख जाता है, तो फिर सुबह पेपर लगा के उसमें डब्बे में आ, मिर्च तोड़ के रख देती हूँ। और ये जो है आज इसको भी थोड़ा सा, जिसमें ये बास्केट जो है इसको भी थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ कर दे रही हूँ, थोड़ा सा साफ़ सुथरा, मतलब डेली ऐसे ही रखती हूँ मैं, पेपर बिछा के ही रखती हूँ मतलब, और डेली निकालते और रखते समय ना थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, तो वही बहुत ज़्यादा मतलब धुलना उलना नहीं है, सिर्फ ऐसे पोंछ दे रही हूँ और थोड़ा सा पेपर वगैरह निकाल के अच्छे से रख दिया है, ऐसे देखने में ना ख़राब लगता है। और लहसुन हम लोगों का घर का है ना, तो थोड़ी सी गंदगी ज़्यादा ही हो जाती है, तो उसको हफ्ते हफ्ते निकाल के ऐसे साफ़ करना पड़ता है। तो बस यहाँ का भी सारा काम जो है कंप्लीट कर लिया है। बीच में मैंने जाके जो है बेड वगैरह सब झाड़ दिए हैं, तो वो सब रूम की क्लीनिंग वगैरह नहीं करनी है। और आज गुरुवार है ना, तो बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई नहीं करूँगी, सिर्फ वही झाड़ू लगाऊँगी और बेड वगैरह समेटने का काम हो गया है। तो बस यहाँ पे अभी जो है झाड़ू लगा ले रही हूँ। तो किचन में लगाने के बाद घर में भी मैंने रूम में भी झाड़ू लगा लिया और अभी यहाँ पे बरामदे में लगा ले रही हूँ। और धूप देखिए किस तरह का उजाला आ रहा है ना, तो पता लग रहा है कि कितनी तेज़ धूप हुई है। आज बहुत तेज़ धूप हुई है। बाहर वैसे बीच बीच में हवा भी चल रही थी, इस टाइम पे देखिए नहीं चल रही है बिल्कुल भी, लेकिन बीच बीच में दोपहर में ना बीच बीच में चल रहा था, लेकिन धूप भी उतनी ही तेज़ थी। और धूप ज्यों ही हो रही है ना, मतलब त्यों ही मतलब गर्मी भी इतनी तेज़ स्टार्ट हो जा रही है। अभी जैसी बारिश होनी चाहिए ना उस तरह की हो नहीं रही है। कल तो कम से कम हो गई, कल थोड़ा सा मौसम ठीक था, लेकिन आज फिर वही हाल हो गया है। तो बस झाड़ू वगैरह लगाने के बाद यहाँ पे मैं अपने लिए बना ले रही हूँ ये व्रत वाले आलू। तो कट किया इसको जो है और ये काम भी कर ले रही हूँ। तो रिफाइंड वगैरह देखिए मैंने निकाल के रखा हुआ है, तो अलग अपने लिए अलग रखा है और यहाँ पे अलग, तो ये सब अभी मैं रखूँगी। और इधर ये बास्केट वगैरह भी धो ले रही हूँ। तो सारे काम मेरे अभी निपट चुके हैं। घर का कपड़े वगैरह आज नहीं धोने थे, तो सुबह जल्दी उठ जाओ ना तो सारे काम जो है टाइम से हो जाते हैं और एक्स्ट्रा टाइम भी अपने लिए मिल जाता है। जैसे अब ये सब एक्स्ट्रा काम ही अभी मुझे फिर से किचन पूरा समेटना पड़ेगा आलू वगैरह बनाने के खाने के बाद जो है।
फिर से जो है पूरा किचन समेटूँगी। तो जब तक आलू बन रहा है ना तब तक थोड़े बहुत काम जो है निपटाती जाऊँगी और बाकी सारे काम घर के हो चुके हैं। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.